नमस्कार, मैं हूं शिवेंद्र श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं UPtak. UPTak में आज से हम एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि कैसे उत्तर प्रदेश में बड़े नाम वाले लोग, चाहे वो राजनीतिक हों, अपराध जगत से हों या सेलिब्रिटीज हों, कैसे वो इस स्तर तक पहुंचे, क्या उनका इतिहास रहा है और क्या उनके पीछे की पूरी कहानी रही है जिसको कहते हुए वो बढ़े आगे और अब किस हालात में हैं। तो इस सीरीज में सबसे पहले हमारा जो नाम है वो है मुख्तार अंसारी का। मुख्तार अंसारी एक ऐसा नाम जिसका उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में सालों साल तक दबदबा रहा, सरकारें बनती और बिगड़ती रहीं। जिसके पाले में मुख्तार अंसारी रहा उसकी सरकार के विधायक बढ़ गए, जिसके खिलाफ रहा उस सरकार के लिए मुश्किल कर दी। लेकिन फिलहाल काफी वक्त से मुख्तार अंसारी के लिए मुश्किल हो चली है क्योंकि उसके खिलाफ दर्जनों मुकदमे दर्ज हैं, जेल में बंद हैं। उसको परवाह है इस बात की कहीं उसकी जान न चली जाए। उसके परिवार ने खुलकर गुहार लगाई कि सरकार इसकी जान बचाइए वरना इसको मार दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश की पुलिस से बचने के लिए उसने उत्तर प्रदेश से बाहर अपना तबादला करा लिया और अब सरकार जद्दोजहद कर रही है कि किसी तरीके से मुख्तार अंसारी को यूपी वापस लाया जाए जिससे कि उसके खिलाफ मुकदमों का अंजाम पता चल सके। मुख्तार अंसारी एक ऐसे परिवार से आता है जहां पर कोई आपराधिक इतिहास नहीं रहा। उसके दादा नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, उसके चाचा भारत के उपराष्ट्रपति रहे और उसका खुद का बेटा भी एक नेशनल शूटर है। लेकिन मुख्तार अंसारी ने जराइम पेशा का ऐसा रास्ता चुना जहां से वापसी ही नहीं मुश्किल बल्कि नामुमकिन है। और अब तो हालात ये हैं कि मुख्तार अंसारी अपनी जान बचाने के लिए बार-बार गुहार लगा रहा है। दरअसल मुख्तार अंसारी की ये कहानी शुरू होती है साल 1988 से, बल्कि 70 के दशक से, जब मुख्तार अंसारी छोटे-मोटे ठेके लेकर के बदमाशी और गुंडाई करता था। लेकिन धीरे-धीरे धीरे उसका वर्चस्व बढ़ता चला गया। उस दौरान एक हत्या का आरोप लगा मुख्तार अंसारी पर और उसके बाद अपराध की दुनिया में मुख्तार अंसारी ऐसा बढ़ा कि उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। लगातार एक के बाद एक अपराध उसके गैंग ने अंजाम दिए और सबसे बड़ा अपराध उसने अंजाम दिया तब जब साल 2005 में वो जेल में बंद था। मुख्तार अंसारी पर आरोप है कि उस दौरान बीजेपी के विधायक कृष्णानंद राय को 6 साथियों समेत उसने मौत के घाट उतार दिया। हालांकि शुरुआत में उसने इन आरोपों से खंडन किया, लेकिन सबूत ऐसे मिले कि जिसके बाद पूरा का पूरा पुलिस महकमा हड़कंप मच गया। दरअसल जिस वक्त कृष्णानंद राय की हत्या की गई वो एक प्रोग्राम से लौट रहे थे और सटीक जानकारी थे। आमतौर पर कृष्णानंद राय बुलेट प्रूफ गाड़ी में जाते थे, लेकिन उस दिन इतनी सटीक जानकारी मुख्तार अंसारी के पास थी कि उन्हें पता था किस गाड़ी में कृष्णानंद राय बैठे हुए हैं। और पहली बार पूर्वांचल का दबदबा अपराध की दुनिया में इतना बढ़ा कि ए के फोर्टी सेवन गन से इस वारदात को अंजाम दिया गया। करीब 400 गोलियां चलाई गई, जिसमें 70 के आसपास गोलियां कृष्णानंद राय के शरीर से निकली। और इस घटना के बाद पूरे पुलिस महकमे ही नहीं बल्कि अपराध जगत में भी हड़कंप मच गया। मुख्तार अंसारी अपराध का एक ऐसा बड़ा नाम हो गया जिससे हर कोई थर-थर कांपने लगा। और इस घटना के बाद से उसकी दुश्मनी शुरू हुई ब्रजेश सिंह से। ब्रजेश सिंह भी एक बड़ा माफिया है जो कि जेल में बंद है, लेकिन ब्रजेश सिंह से दुश्मनी इससे पहले शुरू हुई थी, लेकिन इसको और बड़ा कर दिया कृष्णानंद राय की हत्या के बाद में। मुख्तार अंसारी इसके बाद ठेके और पट्टे में अपना हाथ डालने लगा। उसने तरह-तरह के बिजनेसेस शुरू किए, जिसमें हर जगह अपना दबदबा कायम करने के लिए न सिर्फ उसने अपहरण, हत्याएं, धमकी दी, बल्कि सरकारी मशीनरी को भी जमकर दुरुपयोग किया। साल 2005 में जेल से रहने के दौरान उसने न सिर्फ अपने वर्चस्व को कायम किया, बल्कि बाकी दूसरे गैंगों के ऊपर अपना दबदबा भी कायम करना शुरू किया, जिसमें सबसे बड़ा गैंग ब्रजेश सिंह का था, जिसकी उसकी अदावत बढ़ती ही चली गई। साल 1990 में गाजीपुर के जिले में तमाम सरकारी ठेकों के लिए सबसे पहले मुख्तार अंसारी ने अपना सिक्का जमाना शुरू किया। उस दौरान तमाम छोटे-छोटे जो बाहुबली थे इलाके के, उन लोगों का इन सब ठेकों पर कब्जा हुआ करता था। लेकिन मुख्तार अंसारी ने अपने गुर्गों के जरिए ये साफ करना शुरू कर दिया कि अब ये सारे ठेके उसके होंगे, और इसी के बाद जो गैंगवार शुरू हुई वो आज तक खत्म नहीं हुई। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में मुख्तार अंसारी को पकड़ा गया, लेकिन आरोप नहीं सिद्ध हो पाए और इस दौरान रास्ते में वो पुलिस वालों को चकमा देकर फरार भी हो गया। इसके बाद मुख्तार अंसारी ने राजनीति का रुख किया। साल उन्नीस सौ छियानवे में उसने पहली बार एमएलए का चुनाव लड़ा। पांच बार वो मऊ से विधायक रहा, लेकिन उसके बाद उसने मुरली मनोहर जोशी के खिलाफ बनारस से भी चुनाव लड़ा, जिसमें लोकसभा चुनाव में जेल से रहते हुए दौरान उसने ये चुनाव लड़ने की कोशिश की, लेकिन उसकी हार हो गई। दरअसल साल 2005 में मऊ में हिंसा भड़की, जिसमें आरोप लगा कि मुख्तार अंसारी के कारण ये हिंसा भड़काई गई है। इसमें हिंदू मुस्लिम दंगा होते होते बचा और हिंसा इतनी ज्यादा भड़की कि आखिरकार मुख्तार अंसारी ने आत्मसमर्पण कर दिया। और उसी दौरान जेल में रहने के दौरान मुख्तार अंसारी ने कृष्णानंद राय के हत्या करवाए जाने की साजिश रची और इसके बाद उसने इस, इस 2005 में गिरफ्तारी से पहले मुख्तार अंसारी ने खुद आत्मसमर्पण किया पुलिस के सामने, जिसके बाद उसको जेल भेज दिया गया। जब कृष्णानंद राय की हत्या हुई तो उसकी भी बहुत बड़ी वजह थी। दरअसल कृष्णानंद राय के खिलाफ मुख्तार अंसारी का भाई अफजाल अंसारी चुनाव लड़ा था और उसको उस चुनाव में हार मिली। उस हार की वजह से तिलमिलाए मुख्तार अंसारी ने अपना वर्चस्व कायम करने के लिए न सिर्फ कृष्णानंद राय की हत्या करा दी, बल्कि उसके बाद ताबड़तोड़ ऐसी भी घटनाएं की जिसके बाद पूरा अपराध जगत कांप उठा। साल 2005 में मुख्तार अंसारी जेल में ही बंद था। इस दौरान बीजेपी के जो विधायक थे कृष्णानंद राय, उनको पांच साथी के साथ वो किसी कार्यक्रम से जा रहे थे और उसी दौरान उनको घेर करके मारा गया था। इस घटना के बाद जो उसका दुश्मन ब्रजेश सिंह था वो बेहद घबरा गया, क्योंकि उसको इस बात का डर था कि कहीं ऐसा ना हो मुख्तार अंसारी गैंग का रुख अब उसकी तरफ हो। उसके बाद वो यहाँ से फरार हो गया, उड़ीसा गया और उड़ीसा में उसको गिरफ्तार कर लिया गया, जहां पर वो अब जेल में बंद है। लेकिन मुख्तार अंसारी की कहानी यहीं तक नहीं है।
इस घटना के बाद जेल में रहते हुए मुख्तार अंसारी ने अपने गैंग को धीरे धीरे बढ़ाना शुरू किया और सरकार के लिए मुश्किल करनी शुरू कर दी। एक वक्त में जब मायावती की सरकार थी, जिस तरह की अदावत मायावती की राजा भैया से थी, वैसे ही आज की तारीख में बीजेपी सरकार से मुख्तार अंसारी की अदावत है, यानी दुश्मनी है। यानी सरकार चाहती है कि किसी तरीके से उसको कानून के दायरे में लाया जाए ताकि उसके अपराधों का बही खाता बंद किया जा सके। लेकिन अभी तक यूपी सरकार को उसकी सफलता नहीं मिली है। इससे पहले करीब 20 बार यूपी सरकार पंजाब सरकार से कोशिश कर चुकी है कि मुख्तार अंसारी को वो उसे सौंप दे ताकि उसके खिलाफ चल रहे मुकदमों को निपटारा किया जा सके और उसे सजा दिलाई जा सके। लेकिन बीजेपी की इस मांग को ना तो पंजाब सरकार मान रही है और ना ही अभी कोर्ट से ऐसा कोई आदेश मिला है जिससे उसको पेश किया जा सके। दरअसल पंजाब में कांग्रेस की सरकार है और कांग्रेस के कई नेताओं से मुख्तार अंसारी के अच्छे संबंध हैं। कहा यह भी जाता है कि पंजाब के एक बड़े मंत्री के कहने पर उसने एक हत्या को अंजाम दिया था, जिसकी वजह से वो अब उनका हिसाब चुका रहे हैं, यानी हर तरीके से मदद कर रहे हैं। हर बार कोर्ट के संबंध को तामील करने के लिए जब गाजीपुर पुलिस पंजाब की रोपड़ जेल पहुंचती है तो वहां से कोई ना कोई बहाना करके उसको बैरंग वापस लौटा दिया जाता है। हाल में ही सुप्रीम कोर्ट का रुख किया गया यूपी सरकार की तरफ से, लेकिन अभी तक उसमें भी सफलता नहीं मिली है। जबकि यूपी सरकार पूरी कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से मुख्तार अंसारी को उत्तर प्रदेश की जेल में लाया जाए और यहां उसके खिलाफ चल रहे मुकदमों के बारे में जांच की जाए और आगे का अंजाम देखा जाए। बहरहाल ये कोशिश जारी है, लेकिन हम आपको बताते हैं कि आखिरकार उत्तर प्रदेश सरकार भी मुख्तार अंसारी के पीछे क्यों हाथ धोकर पड़ गई। हालांकि इससे पहले कि कई सरकारों में मुख्तार अंसारी का दबदबा इतना ज्यादा था कि सरकार बनने से बिगड़ने तक उसका रोल रहता था। चुनाव के दौरान मुख्तार अंसारी के गैंग से तरह तरह की मदद राजनीतिक पार्टियां लेती थीं, लेकिन बीजेपी की सरकार आने के बाद मुख्तार अंसारी और, और अतीक अहमद जैसे लोगों की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ गईं, क्योंकि बीजेपी सरकार में जब yogi adityanath की सरकार बनी, यानी yogi adityanath जब मुख्यमंत्री बने तो उन्होंने साफ कर दिया कि इस तरह के माफियाओं के लिए उत्तर प्रदेश में कोई जगह नहीं है। साफ तौर पर उनकी इस कार्रवाई और इस बात का असर भी देखने को मिलता है। पिछले करीब डेढ़ साल में मुख्तार अंसारी और अतीक अहमद की 200 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति उत्तर प्रदेश सरकार और प्रशासन नष्ट कर चुका है और उसमें मिली अवैध संपत्तियों को सरकारी खजाने में शामिल कर चुका है। दरअसल मुख्तार अंसारी ने अपने अपराध के जो, जो दुनिया थी उसको बढ़ाने के दौरान तरह तरह के बिजनेस शुरू किए, जिसमें कंस्ट्रक्शन, जमीन पर कब्जा करना, अपहरण फिरौती के अलावा भी उसने कई ऐसे बिजनेस शुरू किए जो कि वैसे तो वैध थे लेकिन बगैर लाइसेंस के अवैध तरीके शुरू किए, चाहे वो गन का लाइसेंस हो, चाहे जमीन कब्जाने का लेकर हो, मछली पालन का लेकर के हो, या फिर रेलवे और तमाम दूसरे ठेके टेंडर के काम हो। और इस दौरान मुख्तार अंसारी ने अपना साम्राज्य इतना बढ़ा लिया कि लगभग पूर्वांचल के हर जिले में, उत्तर प्रदेश के हर कस्बे में मुख्तार अंसारी के न सिर्फ लोग हैं बल्कि उसके धंधे भी चल रहे हैं, जिनमें से ज्यादा अवैध धंधे फल फूल रहे थे बीजेपी सरकार आने से पहले।
बीजेपी सरकार आने के बाद yogi adityanath ने साफ निर्देश दिया कि मुख्तार अंसारी को किसी भी हालत में, किसी भी सूरत में उसके अंजाम तक ले जाना है। लिहाजा प्रशासन ने कमर कसी और उन्होंने शुरू किया ऑपरेशन mukhtar ansari एंड अतीक अहमद। अतीक अहमद के भी तमाम गुर्गों पर शिकंजा कसना शुरू किया, लेकिन सबसे ज्यादा गाज गिरी मुख्तार अंसारी पर। लखनऊ समेत लखनऊ, बनारस, गाजीपुर, मऊ, बलिया, बस्ती, गोरखपुर, जितनी भी जगहों पर मुख्तार अंसारी के अवैध कब्जे थे, जिन इमारतों पर कब्जे थे, चाहे वो सरकारी जमीन हो, प्राइवेट जमीन हो या फिर नजूल की जमीन हो, इन सभी जमीनों पर कब्जा हटाने का काम शुरू हुआ। जानकारी के मुताबिक अब तक मुख्तार अंसारी के खिलाफ जिस कार्रवाई जितनी भी की गई है उसमें 100 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति, जो कि अवैध संपत्ति थी, उसको कब्जे से मुक्त कराया गया है। इसके अलावा उसके इतने ही यानी 100 करोड़ के आसपास के ही बिजनेस को भी नष्ट किया गया है, जिसमें सबसे बड़ा बिजनेस मछली पालन का था। दरअसल मुख्तार अंसारी मछली पालन की आड़ में एक ऐसी अवैध मछली का पालन करता था जिसके लाइसेंस की जरूरत होती है, लेकिन उस लाइसेंस को लिए बगैर मुख्तार अंसारी ने उस बिजनेस को बदस्तूर जारी रखा और उससे करोड़ों रुपए कमाए। सरकार ने जब उस शिकंजा कसना शुरू किया तो उसके तमाम ऐसे तालाब सीज कर दिए गए, तमाम ऐसी फैक्ट्रीज और कंपनीज को बंद कर दिया गया जिसमें अवैध धंधे का पैसा लगा हुआ था। और इसके बाद शुरू हुआ मुख्तार अंसारी के पतन का एक एक दिन। मुख्तार अंसारी उत्तर प्रदेश की जेल से अपने आप को किसी तरीके से मैनेज करके रोपड़ जेल में स्थानांतरण कराने में कामयाब हो गया और तब से वहीं पर डटा हुआ है। कोरोना संक्रमण के दौरान मुख्तार अंसारी ने हर कोशिश की कि उसको पेशी से कैसे बचा, बच सकता है। हालांकि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की पेशी के दौरान भी उसने स्वास्थ्य का नाम लेकर के पेशी पर आने से मना कर दिया। तमाम कोशिशों के बावजूद करीब बावन पेशियां ऐसी हुई जिसमें मुख्तार अंसारी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भी अदालत में पेशी नहीं दी, लिहाजा उसके खिलाफ उत्तर प्रदेश में चल रहे मुकदमे पेंडिंग में ही पड़े रहे। पंजाब की रोपड़ जेल में जब स्थानांतरण कराया गया तो उसकी पत्नी ने साफ तौर पर कहा कि अगर वो अपना स्थानांतरण नहीं कराएंगे तो जैसे मुन्ना बजरंगी को उत्तर प्रदेश के जेल में मार दिया गया, वैसे मुख्तार अंसारी को भी मारा जा सकता है। सरकार उसके पीछे है, दुश्मन उसके पीछे है, दूसरे राइवल गैंग भी हैं, इसलिए उनको डर है कि मुख्तार अंसारी को मारा जा सकता है, लिहाजा वो चाहते हैं कि उनकी जान की सुरक्षा की गारंटी सरकार ले। हालांकि रोपड़ जेल में रहते हुए मुख्तार अंसारी अपने आप को सुरक्षित महसूस करता है, इसीलिए दो दर्जन से ज्यादा बार की कोशिश के बावजूद भी आज तक पंजाब की सरकार ने यहां पर उत्तर प्रदेश की सरकार को मुख्तार अंसारी को नहीं सौंपा है, जबकि उसके खिलाफ कई संगीन मुकदमे जिसमें अपहरण, हत्या, फिरौती, धमकी, कब्जा समेत कई ऐसे अवैध धंधों के मुकदमे हैं जिस पर अभी फैसला आना बाकी है और जब तक अदालत में मुख्तार अंसारी सामने नहीं आता तब तक इस पर फैसला नहीं हो सकता। फिलहाल सरकार की कोशिश अभी भी चल रही है और इसके पीछे एक बड़ी वजह यह भी है कि yogi adityanath जो कि मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के हैं, उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि मुख्तार अंसारी जैसे लोगों को यूपी में नहीं रहने देंगे। इससे पहले उत्तर प्रदेश सरकार ने जब ऑपरेशन क्लीन शुरू किया तो पूर्वांचल से लेकर के मेरठ, बुलंदशहर, बस्ती, जितने भी उधर के ज़िले हैं उन सब जगहों के बड़े बड़े माफियाओं को न सिर्फ सरकार ने नेस्तनाबूद किया बल्कि उनके अवैध संपत्तियों को भी जब्त कर लिया। बाकायदा इस सरकार ने एक ऐसा सिस्टम शुरू किया कि जिसकी अवैध संपत्ति जब्त की गई, उसके घर के बाहर डुगडुगी भी पिटवाई गई, यानी घोषणा भी करवाई गई, अनाउंसमेंट कराया गया कि इसको इस, उसको बाकायदा इसकी संपत्ति को, अवैध संपत्ति को जब्त किया गया है और कोई भी ऐसी कार्रवाई करेगी, कोई भी ऐसी हरकत करेगा तो उसके खिलाफ ऐसी ही कार्रवाई की जाएगी। सरकार ने यह तरीका इसलिए अपनाया ताकि उसका सामाजिक बहिष्कार किया सके, ताकि समाज की जनता के लोगों को ये पता चल सके कि जो वाकई में बड़े माफिया हैं उनके खिलाफ सरकार किस तरह से सख्ती से पेश आ रही है और जनता को उससे डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी चुनौती मुख्तार अंसारी को उत्तर प्रदेश लाना है। और हम आपको ये भी बता दें कि आखिरकार yogi adityanath मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की क्या दुश्मनी है मुख्तार अंसारी से, जिसकी वजह से वो उसके पीछे पड़े हुए हैं। दरअसल कहा यह भी जाता है कि जब मुख्यमंत्री yogi adityanath केवल सांसद थे और गोरखपुर में रहते थे, उस दौरान कई मामलों में मुख्तार अंसारी से उनके सामने तो नहीं लेकिन पीछे से अदावत हो गई, जिसमें मुख्तार अंसारी ने न सिर्फ अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया बल्कि एक तरीके से मुख्यमंत्री yogi adityanath के खिलाफ एक जंग सी छेड़ दी, जिसके बारे में लगातार कई बार शिकायतें भी मुख्तार अंसारी के खिलाफ की गई, लेकिन उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई। जैसे ही yogi adityanath मुख्यमंत्री बने, उनके मन में शायद पहला ही सवाल ये रहा होगा कि क्या मुख्तार अंसारी से अब पुराना बदला लिया जा सकता है या फिर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके उनके उन्हें कानून के दायरे में लाया जा सकता है। और इस मंशा को समझते हुए उत्तर प्रदेश सरकार के जितने भी पुलिस के आला अधिकारी थे, उन्होंने मुख्तार अंसारी के खिलाफ धीरे धीरे एक एक सबूत इकट्ठा करना शुरू किया। सबसे ज़्यादा उसके खिलाफ जो मुकदमे और उसके खिलाफ आपराधिक रिकॉर्ड है वो बनारस में है। बनारस के गाजीपुर मऊ जिले में लगातार अवैध धंधे फलते फूलते रहे, जिसमें कंस्ट्रक्शन से लेकर के अवैध कब्जे तक के सारे काम मुख्तार अंसारी करता था। और जब ये सारी चीज़ें इकट्ठा हो गई, उसके बाद सरकार ने उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू करने करनी शुरू की। सबसे पहले कार्रवाई शुरू हुई, जितने भी अवैध कब्जे थे मुख्तार अंसारी के खिलाफ, उन सभी अवैध कब्जों को गिराने का काम जिला प्रशासन ने शुरू किया। चाहे वो किसी भी जिले में हो, वहां पर उस जमीन के रिकॉर्ड निकलवा करके उन रिकॉर्ड्स के आधार पर जो भी कमियां पाई गई उसके आधार पर मुख्तार अंसारी के अवैध अवैध जो घर थे उनको गिराना शुरू किया और उस जमीन को कब्जे में लेकर के सरकारी रिकॉर्ड्स में दर्ज कराना शुरू किया गया। अब तक करीब 133 संपत्तियां ऐसी हैं जो कि मुख्तार अंसारी के नाम पर या उनके परिवार के नाम पर या उनके सहयोगियों के नाम पर दर्ज थी और उनको जब्त करके सरकारी खजाने में उनकी एंट्री कराई गई है। इसके अलावा मुख्तार अंसारी के गैंग में करीब 600 लोग ऐसे हैं जिनके पास असलहे हैं। इनमें से जांच करवाने के बाद अब तक एक असलहों को न सिर्फ जब्त किया गया है बल्कि उनके खिलाफ मुकदमा भी किया गया है। अड़सठ ऐसे लोग हैं जिन्हें जिला बदर किया गया है, जिनके खिलाफ ऐसी कार्रवाई की गई है जिससे वो अपने जिले में रह करके अपराध को अंजाम न दे सकें।
कुल मिलाकर के इस तरह की कार्रवाई सरकार ने इसलिए की ताकि मुख्तार अंसारी अगर कभी जेल से बाहर आने में कामयाब भी होता है तो उसका गैंग न सिर्फ पूरी तरह से खत्म हो चुका हो, बल्कि उसके अवैध धंधे भी नेस्तनाबूद हों। और इसी कार्रवाई के चलते लगातार हर आए दिन मुख्तार अंसारी के जो भी अवैध धंधे हैं उसके खिलाफ किसी न किसी जिले का प्रशासन कार्रवाई करता नजर आता है। इस सब के पीछे एक वजह वो भी है कि एक वक्त में पूर्वांचल में अपराध का जो इतिहास लिखा जा रहा था उसमें मुख्तार अंसारी, ब्रजेश सिंह जैसे लोगों का नाम बहुत बड़ा था। मुन्ना बजरंगी इसमें भी उस, वो भी एक बड़ा नाम था जो कि अतीक, जो कि मुख्तार अंसारी का बेहद करीबी था। लेकिन मुन्ना बजरंगी की हत्या के बाद उस गैंग के अंदर वर्चस्व की जंग एक बार शुरू हुई, जिसमें ब्रजेश सिंह के लोगों ने भी कोशिश की कि वो किसी तरीके से मुन्ना बजरंगी के तमाम अवैध धंधों पर कब्जा कर सकें। और इसके बाद एक बार फिर इस बात की आशंका पैदा हो गई कि कहीं ऐसा ना हो पूर्वांचल में एक बार फिर से खूनी गैंगवार शुरू हो जाए। इस मंशा को, इस आशंका को भांपते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रशासन को सख्त निर्देश दिया कि किसी भी सूरत में इस अपराध की कड़ी को आगे बढ़ने न दिया जाए और इस ऐसे गैंग को पनपने न दिया जाए। उसके बाद सख्त निर्देश के बाद उत्तर प्रदेश सरकार के निर्देशन के बाद जो प्रशासन था उसने अपनी कमर कसी और तमाम ऐसे लोगों को गिरफ्तार करना शुरू किया जो इन अवैध धंधों में लिप्त थे, चाहे वो फिर ब्रजेश सिंह गैंग के हों या फिर अतीक अहमद के गैंग के हों या फिर मुख्तार अंसारी के गैंग के हों। उस दौरान हरशंकर तिवारी नाम के एक बड़े माफिया का वर्चस्व हुआ करता था, जिसने रेलवे ठेके में अपना बड़ा नाम किया और बहुत विख्यात और कुख्यात भी रहा। लेकिन उस सबसे हैंडओवर एक तरीके से मुख्तार अंसारी ने लिया वक्त के साथ और मुख्तार अंसारी अपने अवैध धंधों को चला रहा था। अब सरकार के लिए चुनौती ये थी कि कैसे इन धंधों में इसकी पैठ को रोका जाए। मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद और दूसरे माफियाओं के चलते इन सब धंधों में, इन सब टेंडर्स में सिर्फ इन्हीं गैंग के चलती थी, कोई दूसरा टेंडर भी नहीं डालने पाता था। लेकिन ऑनलाइन सिस्टम होने की वजह से इस दबदबे को कम करने में सरकार कुछ हद तक कम हुई तो कामयाब हुई और उसके बाद उसने साफ निर्देश दिया कि किसी भी टेंडर को सीधे सीधे तौर पर नहीं दिया जाएगा। यानी ऑनलाइन टेंडरिंग प्रक्रिया लागू होने के बाद इस तरह के घटनाओं में कमी आनी शुरू हुई। गैंगवार को लेकर के सरकार ने सबसे पहले अभियान शुरू किया कि जितने भी लाइसेंस जिलों में दिए गए हैं उन सब का सत्यापन कराया जाए, चाहे वो किसी शरीफ आदमी का दिया गया हो या आपराधिक इतिहास वाले को दिया गया हो। उसमें ज़्यादातर लोग ऐसे निकले जिनको सोफिस्टिकेटेड वेपन ऐसे लोगों को दिए गए थे जो मुख्तार के गैंग से या फिर दूसरे आपराधिक गैंग से ताल्लुक रखते थे। उन सभी लाइसेंसेस को रिव्यू के लिए मंगाया गया और उनको तत्काल प्रभाव से निरस्त भी कर दिया गया। ऐसे डेढ़ सौ से ज़्यादा लाइसेंस सिर्फ और सिर्फ बनारस, मऊ और गाजीपुर में ही निरस्त किए गए, जो कि मुख्तार अंसारी के गैंग से ताल्लुक रखते थे। इस तरह से जो अभियान चलना शुरू हुआ तो कई लोगों ने अपने लाइसेंस खुद भी जमा कराने शुरू किए और उस दौरान अपराधियों में डर ये पैदा होना शुरू हुआ कि yogi adityanath की सरकार के दौरान एनकाउंटर भी, भी मारे जा सकते हैं और किसी भी तरीके से बचने की कोई गुंजाइश नहीं है। तो कई अपराधियों ने न सिर्फ जिला छोड़ दिया बल्कि उत्तर प्रदेश राज्य भी छोड़ दिया। इसीलिए चर्चा ये होनी शुरू हुई कि योगी के राज में कोई भी अपराधी प्रदेश में जिंदा नहीं बचने पाएगा और इस डर के चलते कई अपराधियों ने उत्तर प्रदेश छोड़ दिया। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने भी कई मौके पर खुद कहा कि अगर किसी किसी भी शख्स को यहाँ रहना है तो अपराध छोड़ना होगा या फिर प्रदेश छोड़ना होगा। और इस मैसेज के बाद लगातार कई अपराधियों ने अपराध का रास्ता तो भले न छोड़ा हो, लेकिन प्रदेश की सीमा से बाहर जाकर के उन्होंने अपना बसेरा बना लिया। और मुख्तार अंसारी तब से ही जेल में है जब से 2005 में उसको गिरफ्तार किया गया। कृष्णानंद की राय की हत्या के बाद से लगातार उसको इस बात का डर है कि कहीं उसकी हत्या न करा दी जाए। ब्रजेश सिंह पर भी आरोप है कि एक बार आठ करोड़ रुपए की सुपारी मुख्तार अंसारी को मारने के लिए दी थी और उसी के चलते मुख्तार अंसारी ने अपने परिवार वालों के जरिए अपनी जान का खतरा भी बताया था। बहरहाल yogi adityanath सरकार लगातार इस बात के लिए पीछे पड़ी हुई है कि मुख्तार अंसारी को कैसे उत्तर प्रदेश वापस लाया जाए, जिससे कि उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सके। इस बारे में कृष्णानंद राय की पत्नी ने भी सरकार की सरकार की बात को समर्थन करते हुए प्रियंका गांधी को चिट्ठी लिखी कि आखिरकार महिला होते हुए भी क्यों नहीं एक महिला की पीड़ा वो समझ रही हैं, अपनी कांग्रेस सरकार से पंजाब में क्यों नहीं कहते हैं कि यूपी सरकार के साथ सहयोग करे और मुख्तार अंसारी को वापस भेजे। हालांकि ऐसा होना मुमकिन नहीं दिखता, क्योंकि कांग्रेस की सरकार में कई ऐसे लोग हैं जो मुख्तार अंसारी के बेहद करीबी हैं। कहा यह भी जाता है कई मंत्री और कई नेता उन पर पहले मुख्तार अंसारी ने कई एहसान कर रखे हैं और बाद में सत्ता में आने के बाद उनका मुख्तार अंसारी के सर पर हाथ है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट के आदेश और निर्देश के बावजूद भी कोई ना कोई रास्ता पंजाब सरकार ने निकाल लिया, जिसपे साफ तौर पर मना कर दिया कि उत्तर प्रदेश सरकार को मुख्तार अंसारी को नहीं सौंपा जाएगा। कहा यह भी जाता है कि अमरिंदर सिंह का सीधा सीधा इसमें हाथ है, क्योंकि उन्होंने शह दे रखी है, जिसकी वजह से मुख्तार अंसारी अभी तक बचा हुआ है उत्तर प्रदेश आने से। हालांकि उत्तर प्रदेश सरकार की कोशिश अभी भी है और सरकार का कहना यह है कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों का पालन पंजाब सरकार को करना ही होगा। एक बात तो साफ है कि जिस दिन मुख्तार अंसारी उत्तर प्रदेश आ जाएगा उस दिन उसके पुराने सभी कर्मों का हिसाब किताब होना शुरू हो जाएगा। लेकिन जिस तरह से पूर्वांचल में मुख्तार अंसारी गैंग का दबदबा था, वो दबदबा अब धीरे धीरे कम होता नजर आता है। पूर्वांचल में मुख्तार अंसारी के बगैर कोई भी टेंडर, कोई भी काम नहीं हो सकता था। लेकिन अब मुख्तार अंसारी के लंबे समय तक जेल में रहने के बाद और लगातार उसके खिलाफ चल रहे मुकदमों में पैरवी करने की वजह से सरकार की तरफ से जो कोशिश की जा रही है उसकी वजह से पूर्वांचल में अब माफिया का जो राज था वो धीरे धीरे कम हो रहा है। लेकिन मुख्तार अंसारी का नाम एक ऐसा नाम है जो अपराध के इतिहास में हमेशा याद किया जाएगा। वजह साफ है, मुख्तार अंसारी ने करीब तीन दशक तक ऐसे राज किया जैसे कोई सरकार करती है। ये ये कहना गलत नहीं होगा कि जितनी भी सरकारें बनी, चाहे वो मायावती की सरकार हो, समाजवादी पार्टी की सरकार हो या फिर कांग्रेस की दूसरे राज्यों में सरकार हो, मुख्तार अंसारी का सीधा सीधा उसमें हाथ रहा। आदमियों को मुहैया कराने से लेकर के वोट इकट्ठा कराने तक मुख्तार अंसारी का हाथ रहा और तमाम चुनावों में उसने फंडिंग की, जिसके चलते सरकारों का उस, उसके ऊपर हाथ रहा और अभी तक वो बचता रहा। लेकिन yogi adityanath की सरकार, बीजेपी की सरकार आने के बाद इस बात की उम्मीद जरूर बंधी कि कहीं ना कहीं इस बार मुख्तार अंसारी के खिलाफ चल रहे मुकदमों का सफाया निपटारा होगा। बहरहाल अब क्या होगा ये वक्त बताएगा, लेकिन जिस तरह की कोशिश सरकार कर रही है किसी न किसी दिन कामयाबी मिलेगी और उस दिन मुख्तार अंसारी जो कि बेहद शातिर और बहुत कुख्यात अपराधी रहा है, उसके खिलाफ जो चल रहे हैं मुकदमे वो अपने अंजामों तक पहुंचेंगे। उनका अंजाम क्या होगा ये वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल मुख्तार अंसारी अपनी जान की भीख मांगते हुए जेल के भीतर बंद है और यूपी सरकार कोशिश कर रही है कि उसको किसी तरह से यूपी लाया जाए। ये हम बात कर रहे थे पूर्वांचल के एक ऐसे माफिया के बारे में जिसका दबदबा इतना ज़्यादा था कि सरकारें उससे डरती थीं और फिलहाल वो जेल में बंद है और अपनी जान की दुहाई दे रहा है। वीसी यानी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भी अदालत की पेशियों पर भी नहीं आ रहा है। उसके परिवार के लोग लगातार जान का खतरा बताते हुए उसको पंजाब में ही रहने देने की गुजारिश कर रहे हैं। यूपी सरकार कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से पंजाब सरकार मान जाए और मुख्तार अंसारी यहाँ वापस आ सके। पंजाब सरकार राजनीतिक वजहों से कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से उसका स्थानांतरण कैंसिल हो और वो किसी भी सूरत में यूपी सरकार को ना सौंपें। बहरहाल इस जद्दोजहद और खींचतान के बीच अभी कोशिश जारी है और इस कोशिश का क्या अंजाम होगा ये वक्त बताएगा। अगले एपिसोड में हम किसी और ऐसी शख्सियत के बारे में बताएंगे जिसका उत्तर प्रदेश में चाहे बदनामी में नाम रहा हो या अच्छे में नाम रहा हो, लेकिन उसका नाम चर्चा में रहा है और उसके बारे में पूरा बताएंगे, इतिहास बताएंगे और उसकी अभी स्थिति क्या है इस बारे में भी बताएंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।